इस कथा को जो पढ़ेगा उसे 84 लाखियोनियों से मुक्ति मिल जाएगी। एक बार की बात है कि ये शोदा मैया प्रभु श्री कृष्ण के उल्हानों से तंग आ गए। और छड़ी लेकर श्री कृष्ण की और दोड़ी। जब प्रभु ने अपनी मैया को क्रोध में देखा तो वह अपना बच्चाव करने के लिए भागने लगे। भागते भागते श्री कृष्ण एक कुमहार के पास पहुँचे। कुमहार तो अपने मिट्टी के घड़े बनाने में व्यस्त था लेकिन जैसे ही कुमहार ने श्री कृष्ण को देखा तो वह बहुत प्रसन हुआ। कुमहार जानता था कि श्रीक क्रेश्न साक्षात परमेश्वर हैं तब प्रभू ने कुमहार से कहा कि कुमहार जी आज मेरी मैया मुझ पर बहुत क्रोधित है मैया छड़ी लेकर मेरे पीछे आ रही है भाया मुझे कहीं छुपा लो तब कुमहार ने श्रीक क्रेश्न को एक ब कुम्हार ने कह दिया नहीं मैया, मैंने कनहया को नहीं देखा, श्रीक्रिष्ण ये सब बाते बड़े से घड़े के नीचे छुपकर सुन रहे थे, मैया तो वहां से चली गई, अब प्रभु श्रीक्रिष्ण कुम्हार से कहते हैं, कुम्हार जी, ये दिया चली गई हो, तो मुझे इस घड़े से बाहर निकालो, कुम्हार बोला, ऐसे नहीं प्रभु जी, पहले मुझे 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दो, भगवान मुस्कुराए और कहा, ठीक है, मैं तुम्हे 84 लाख योनियों से मुक्त करने का वचन देता हूँ, अब तो मुझे बाहर निकाल दो, कुम्हार कहने लगा, मुझे अकेले नहीं प्रभु जी, मेरे परिवार के सभी लोगों को भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दोगे, तो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकालूँगा, प् प्रभु जी, एक विंती और है, उसे भी पूरा करने का वचन दे दो, तो मैं आपको घड़े से बाहर निकाल दूँगा, भगवान बोले, वो भी बता दे, क्या कहना चाहते हो, कुम्हार कहने लगा, प्रभु जी, जिस घड़े के नीचे आप छुपे हो, उसकी मिट्टी मेरे बैलों के उपर लाद के लाई गई है, मेरे इन बैलों को भी 84 के बंधन से मुक्त करने का वचन दो, भगवान ने कुम्हार के प्रेम और प्रसन होकर, उन बैलों को भी 84 के बंधन से मुक्त होने का वचन दिया, प्रभु बोले, अब तो तुम्हारी सविक्षा पूरी अब तो मुझे घडे से बाहर निकाल दो तब कुमार कहता है अभी नहीं भगवन बस एक अंतिमिच्छावार है उसे भी पूरा कर दीजिए और वो ये है जो भी प्राणी हम दोनों के बीच के संबाद को सुनेगा उसे भी आप 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करोगे ब बहुत खुश हुए और कुमार की सिच्छा को भी पूरा करने का वचन दिया फिर कुमार ने वाल श्री कृष्ण को घडे से बाहर निकाल दिया उनके चरणों में साश्टांग प्रणाम किया प्रभुजी के चरंधोई और चर्णामृत पिया अपनी पूरी जोपड़ी मे चर्णामृत का शिड़काव किया और प्रभुजी के गले लगा कर इतना रोए कि प्रभु में ही बिलीन हो गए कि प्रभु में ही बिलीन हो गए जरा सोच करके देखिए जो बाल श्री कृष्ण साथ कोस लंबे चोड़े गोवर्धन परवत अपनी कन्य उंगली पर उठा सकते हैं तो क्या वो एक घड़ा नहीं उठा सकते थे लेकिन बिना प्रेम रीजे नहीं नटवर नंद किशोर कोई कितने भी अग्य करे अनुष्ठान करे कितना भी दान करे चाहे कितने भी भक्ती करे लेकिन जब तक मन में प्राणी मात्र के लिए प्रेम नहीं होगा प्र लगे तो दूसरों को भी भेजिये प्रात्ना नश्ट नहीं होती उप्योक्त समय पर क्रियावन्त होती है इश्वर सदेव आपको सब परिवार स्वस्त वसुखी रखे जै जै श्री कृष्ण